Hi friends, welcome my channel. मैं हूं अमिता, आप देख रहे हैं Amita makeover. गाइस, मैं आपको इसमें एडवांस हेयर स्टेप कट के बारे में जानकारी दूंगी। देखिए, सबसे पहले हमने सेक्शन टू सेक्शन कर लिया है, ईयर टू ईयर का हमने सेक्शन बनाया है और सबसे पहले हमने बालों को थ्री पार्ट्स में हमने बांट लिया है, उनको स्ट्रेट कट किए कर लिया है। सबसे पहले हम गाइडलाइन लेंगे, गाइडलाइन के थ्रू हमने कट कर लिया। अब दूसरी साइड के बाल लिए, लेफ़्ट साइड के हमने बाल लिए और गाइडलाइन लेके उसको भी स्ट्रेट कट कर दिया। अब राइट साइड के हमने हेयर लिए हैं, उसको भी हमने स्ट्रेट कट कर दिया। गाइस, सबसे पहले हम जब भी हम कोई haircut करते हैं, सबसे पहले स्ट्रेट कट करते हैं। स्ट्रेट कट करने के बाद हम अब ऊपर वाला अपना पोर्शन खोलेंगे, उसको भी हम दो भागों में बांटेंगे। दो भागों में बांटकर हमने जो गाइडलाइन स्ट्रेट कट की की थी उसके साथ मिला के हम उसको भी कट कर लेंगे। देखिए, ये मैंने कट कर दिया। अब राइट साइड के हेयर भी हम लेंगे, उसको भी बांटकर हम गाइडलाइन लेके उसको भी कट कर देंगे। ये हमने कट कर दिया। देखिए गाइस, अब हम ऊपर के हेयर लेंगे, उसको फिर से हम ईयर टू ईयर पोर्शन में कर लेंगे, उसको बांध देंगे। फिर हम अपने हेयर को तीन भागों में हमने फिर से बांट लेना है। अब ये जो एडवांस कट है वो 60 डिग्री और 90 डिग्री पर जाएगा। ये हमने 60 डिग्री पर लेकर हमने कट कर दिया। अब हम लेफ़्ट साइड के बाद भी लेंगे, वो गाइडलाइन लेंगे और कट कर देते हैं। गाइस, गाइडलाइन लेकर ही हम ये सभी कट करेंगे। और जैसे हमने लेफ़्ट साइड की गाइडलाइन लेके कट कर किया था, वैसे ही हमने राइट साइड पर लेके ही वैसे ही हमने कट कर देना है। गाइस, मैंने आपको बताया था कि ये कट 60 और 90 डिग्री पर जाएगा। हम अब 90 डिग्री पर लेके जाएंगे और जितने भी बचे हुए हेयर हैं उन सभी को निकालते जाएंगे। पहले हमने सेंटर पोर्शन लिया, फिर हमने राइट वाला पोर्शन लिया, उसको 90 डिग्री पर लेके गए, ऊपर लेके गए, स्ट्रेट कट किया और ये नीचे आकर हमने उसको कट कर दिया। इसी तरह हम लेफ़्ट साइड पर जाएंगे और उसको कट कर देंगे।
और अब ना हमने पीछे वाले हेयर की गाइडलाइन लेके आगे वाले बालों में हमने जोड़ दिया और गाइडलाइन लेते हुए हमने उसको भी कट कर दिया। देखिए गाइस, मैं पहले 60 डिग्री पर कर रही हूँ, फिर ऊपर लेके जा रही हूँ 90 डिग्री पर। ये एडवांस layer cut बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको सिखा रही हूँ। इससे आपके जो क्लाइंट के हेयर है उनकी लेंथ भी नहीं कम होगी, लेंथ भी बरकरार रहेगी और जो वॉल्यूम है वो बन जाएगा। और अभी मैं सभी बालों को पकड़ के 90 डिग्री पर लेकर कट करती जा रही हूँ। आप अच्छी तरह से देखिए, मैंने बालों को पकड़ा, 90 डिग्री पर लेके गई और कट कर दिया। ये देखिए पीछे से हम हमारी लेयर्स नज़र आनी शुरू हो गई, स्टेप आने शुरू हो गए और फ्रंट के हेयर है गाइडलाइन लेके हम उनको भी कट करते जाएंगे। पहले 60 फिर 90 डिग्री पर, क्योंकि हमने इनके बालों में स्टेप भी देना है। और जब हम स्टेप देके बाल हम 90 डिग्री पर लेके बैक लेके जाएंगे, फ्रंट नहीं लेके जाएंगे। अब ऐसे ही हमने राइट साइड पर करना है जो हमने लेफ़्ट साइड पर किया। पहले 60 डिग्री पर लेके जाना है सीधे, और हमारी जो गाइडलाइन है उसको पकड़ते हुए हमने कट कर दिया। फिर हमने आगे वाले बालों को पीछे वाले बालों के साथ मिलाया और वही हेयर हमने 90 डिग्री पर लेके गए, 60 और 90 डिग्री ये आगे लेके गए, हमने पिकअप किया और कट कर दिया। फ्रंट के हेयर को भी हमने सेम ऐसे ही करना है जो पीछे वाले बालों को हमने किया था। 60 पर हम लेके जा रहे हैं, गाइडलाइन ले रहे हैं, उसको कट कर दिया और फिर हम 90 पर लेके गए, ऊपर लेके गए, टॉप पर पकड़ा और कट कर दिया। गाइस ये मेरी स्टूडेंट है साथ में, इनको मैंने haircut की क्लास दी थी और जिनके haircut हो रहा है वो मेरे क्लाइंट है। उनको एडवांस लेयर हेयर स्टेप चाहिए था, उनके अपने बालों में बाउंस चाहिए था, स्टेप चाहिए थे, इसलिए मैंने उनकी वीडियो भी बनाई थी। वो बहुत खुश हुए थे, उनके बालों में बहुत ही वॉल्यूम आ गया था। तो देखिए गाइस, हमने ऐसे ही 60 और 90 डिग्री पर कट कर दिया और देखिए ये कितने लेयर्स अच्छे आने शुरू हो गए हैं। और हम अब दोबारा से टॉप पर जाएंगे, क्राउन एरिया पर, उसको 180 डिग्री पर लेके जाएंगे, बॉक्स एरिया को सबसे ऊपर। गाइस जब भी आप कॉम अच्छी तरह से करेंगे, टैंगल फ्री करेंगे, आपका कट बहुत अच्छा लगेगा। अगर आपके बालों में टैंगल्स होंगे तो आपका कट अच्छा नहीं आएगा। फिर हमने दोबारा से ईयर टू ईयर पार्टीशन कर लिए, उसको भी हमने बॉक्स एरिया में बना लेना है। और जो हमने सबसे पहले टॉप एरिया में लिया था उसी की हमने गाइडलाइन लेनी है और इसको भी हम ऊपर 180 डिग्री पर लेके जाएंगे। देखिए जैसे मैं लेकर जा रही हूँ 180 डिग्री पर। जब हम इसको ऊपर कर रहे हैं, देखिए फ्लावर कितना अच्छा बन रहा है। और ये जो गाइडलाइन है इसको ही लेते मिलाते हुए हम कट करते जाएंगे। मैंने इसको कट कर दिया और देखिए ये अब लेयर्स आनी शुरू हो गई हैं पीछे से। अब बालों को हम दो भागों में फिर से बांटेंगे। अब हम इनकी रीचेक करेंगे। रीचेक करने का ये मतलब होता है कि जहाँ भी आपके बाल छूट गए हैं, क्लियर नहीं हुए हैं, वो आपके बाल इसमें आकर सही हो जाएंगे। अब हमने रीचेक कर लिया, जितने भी आपको बाल ज़्यादा लग रहे हैं, गाइडलाइन के आगे लग रहे हैं, वो आप कट करते जाएंगे। देखिए ये मैं बालों को मिलाते जा रही हूँ और कट करते जा रही हूँ। पहले मैंने पीछे वाले बाले बालों को रीचेक किया था, अब आगे वाले बालों को मैं रीचेक कर रही हूँ। ऊपर लेके देखिए ये जो हमारे hair है ये गाइडलाइन के थ्रू हम कट कर रहे हैं। जितने भी गाइडलाइन कैसे लेते हैं कि जो हमारा साइड का एरिया स्मॉल होता है, स्मॉल एरिए को हमें बिग एरिए के साथ, मतलब कि छोटे साइज़ वाले बाल को बड़े साइज़ वाले बाल के साथ मिलाते हुए कट कर देना है, छोटे से बड़े साइज़ वाले बाल को मिलाते हुए। ऐसे ही हम अब राइट साइड पर जा रहे हैं, ऊपर लेके जा रहे हैं, जितना भी एक्स्ट्रा hair है हम इसको कट करते जा रहे हैं। रीचेक करने का मतलब यही होता है कि हमारा एक आधा बाल जो भी छूट जाता है कट करने में, वो सभी इक्वल हो जाता है और जो हमारा कट है वो इक्वल लगता है, बहुत ही अच्छा प्यारा वो लगता है। और देखिए मैंने ऊपर लेके गई, ये जो hair है देखिए छोटे वाले बालों को बड़े वाले बालों के साथ मिला के मैं कट कर रही हूँ। देखिए अच्छी तरह से मैंने पहले छोटे बाल लिए, फिर बड़े वाले बालों को मिलाकर मैंने अच्छी तरह से उसको कट कर दिया। और ये जो देखिए ये ऊपर लेके गई, छोटे वाले बाल लिए और उसको कट कर दिया। पहले हमने राइट साइड किया था, फिर हमने लेफ़्ट साइड किया था, अब मैं पीछे से कर रही हूँ। पीछे वाले hair को लेके उठा के गाइडलाइन लेके उसको कट करते जा रही हूँ। और गाइस ये देखिए ये हमारा कट कितना अच्छा लग रहा है। ये लेयर्स हमारी नज़र आनी शुरू हो गई हैं। अभी मैंने ब्लो ड्रायर नहीं किया, ब्लो ड्रायर के अलावा ही हमें कितनी अच्छी लेयर्स आनी शुरू हो गई है। अभी मैंने लेफ़्ट साइड से फिर से लिया, गाइडलाइन देखिए, मिलाया और कट कर दिया। ये बैक देखिए, ब्लो ड्रायर के अलावा ही हमारा कट कितना अच्छा लग रहा है। फिर हम राइट साइड से यही गाइडलाइन लेंगे, 180 पर लेके जाएंगे और जो बड़े बाल है उनको छोटे बालों को मिलाकर हम कट कर देंगे। ये हमने कट कर दिया। अभी सारे बाल हम पीछे को लेके जाएंगे। ये देखिए कितना अच्छा कट आ रहा है।
अब सभी बालों को हम फिर से एक साथ लेंगे। ऊपर 180 डिग्री पर इसको अब हम पूरा उठाएंगे, टैंगल फ्री करेंगे। गाइस, मैंने पहले भी बोला है कि अगर अच्छी तरह से टैंगल फ्री हेयर ना हो तो हमारा कट अच्छा नहीं आता। टैंगल फ्री कॉम से अच्छी तरह कीजिए। ये मैंने 180 पर लेके गई, इसको पकड़ा, फ्लावर बनाया और नीचे से हम जो बड़े बाल हैं गाइडलाइन लेते हुए उसको हम काटते जाएंगे। गाइस, ये फ्लावर इसीलिए बनाया जाता है कि हम हमको बाद में फिनिशिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये देखिए कितना अच्छा कट आ गया। लेयर्स अलग-अलग से नज़र आनी शुरू हो गई हैं। इनके बिल्कुल स्ट्रेट हेयर थे और नीचे से बिल्कुल पतले हेयर थे।
गाइस, मेरे क्लाइंट को ये haircut बहुत अच्छा लगा था। गाइस, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको मेरी सभी वीडियो की अपडेट मिलती रहे।